तो आज हम देखेंगे हम जो सारी notifications होती है by DGFT जो कुछ भी export में, import में changes आते हैं वो हम कहां से देख सकते हैं तो let's see, हमें search करना है DGFT जो की Directorate General of Foreign Trade की official website है जैसे ही आप इस website में enter होगे, आपको कुछ इस तरह से दिखेगा, ठीक है? यहाँ पे आपको जाना है first, second, third और यह जो fourth है, regulations उसमें जैसे ही आप regulations पे click करोगे, तो आपको कुछ इस तरह से drop down menu दिखेगा, उसमें आपको click करना है notifications पे जैसे ही आप notification पे click करोगे, तो वहाँ पे आपको जो सारी latest notifications आई होई होती है, उसका पूरा एक list मिल जाएगा जैसे कि उस notification का number, किस year के लिए है यह notification और किस date पे आई होई है, और किस के regarding है तो देखिए, यहाँ पे मैं देख सकती हूँ, amendment in export policy of non-basmaty white rice, ठीक है और उस बासmaty rice का HS code भी यहाँ पे दिया गया है, तो मैं इस notification के लिए उसकी PDF यहाँ से आराम से download कर सकती हूँ, देखिए हम यह PDF चेक करेंगे, Similarly, आपको कोई और चीज के लिए notification चाहिए, तो वो भी आप देख सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे दिखाया गया है Export of non-basmaty white rice under ITC HS code number, ठीक है, to Malaysia through National Cooperative Exports Limited, तो इसकी जो notification आई हुई है, उसको भी मैं यहाँ से download कर लूँगी तो I hope अब आप सबको समझ में आ गया होगा, कि हम DGFT से notification कैसे चेक कर सकते हैं, आप latest किसी भी product के लिए, किसी भी goods के लिए, कोई भी जो कुछ भी latest amendment आया हुए होते हैं, उसकी notification DGFT अपनी official website पे शो करते हैं, तो उसके लिए आपको visit करना पड़ेगा, Directorate General of Foreign Trade की official website जो की है www.dgft.government.in पे